Hello my dear students, welcome to science and fun class 9th। तो मेरे प्यारे चुनू मुनूस, आज मैं वन शॉट लेकर आई हूँ इस चैप्टर का improvement in food resources, and इस वन शॉट के अंदर मैं पूरा का पूरा चैप्टर आप लोगों को समराइज करने वाली हूँ। So are you excited for this one shot? If yes तो जल्दी से तुरंत अभी लाइक पे क्लिक कर दो, एंड अगर आप नए बच्चे हो तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लो, because this channel is going to give you the full package of all the syllabus, all the chapters and all the subjects. चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग improvement in food resources chapter. Before starting let me tell you what are the insights about this chapter. इस चैप्टर में आप बेसिकली क्या पढ़ने वाले हो, food resources क्या चीजें हैं, जो भी आप फूड का अमाउंट कंज्यूम कर रहे हो those are the resources, है ना। दो तरह के रिसोर्सेज होते हैं, रिन्यूएबल रिसोर्सेज और non renewable resources. Non renewable resources वो रिसोर्सेज होते हैं जो एक बार खर्च हो गए, एक बार यूटिलाइज हो गए तो दोबारा उसे प्रोड्यूस नहीं किया जा सकता है। So those are the limited amount of resources present in our planet, right. And renewable resources वैसे रिसोर्सेज होते हैं जिसे हम बार-बार प्रोड्यूस कर सकते हैं with some kind of efforts and some kind of you know, uh, the, the cost we are giving it, right. तो ये जो फूड रिसोर्स है ना, food resource are some kind of renewable resources जिसको हम बार-बार ग्रो कर सकते हैं, एंड एक लैंड बस हमें चाहिए, सॉइल का क्वालिटी हमें अच्छा चाहिए, and we are good to go. We can produce as much amount of food as we can, but वो भी थोड़ी बहुत लिमिटेड ही होती है, हर चीज़ की एक लिमिट होती है। तो यहाँ पर भी हम कुछ ऐसी लिमिटेशंस के बारे में पढ़ने वाले हैं food resources चैप्टर में कि आखिर वो कौन सी चीज़ है जो food resources को बहुत इम्प्रूव करने से रोक रही है। फिर जब हम लिमिटेशंस पढ़ चुके होंगे तो हम ये देखेंगे कि कौन-कौन सी अलग-अलग और नई-नई टेक्निक्स को हम यूज कर सकते हैं ताकि हमारे food resources की क्वालिटी इम्प्रूव हो, क्वालिटी के साथ-साथ क्वांटिटी भी इम्प्रूव हो, क्वांटिटी के साथ-साथ हम उसे प्रोटेक्ट करके रख सके, तो उसकी मैनेजमेंट के बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। And we are going to learn a lot in this chapter about the food resources. हर तरह के फूड जो आप कंज्यूम करते हो, या तो आप वेजिटेरियन होगे या तो आप नॉन वेजिटेरियन होगे। अगर आप वेजिटेरियन हो तो आपका जो भी स्टेपल फूड है, जो भी आपके सीरियल्स है, पल्सेस है, स्पाइसेस है जो आप कंज्यूम कर रहे हो, उन्हें किस तरीके से मैनेज करना है, किस तरीके से इम्प्रूव करना है, this chapter is all about that. फिर उसके बाद अगर आप नॉन वेजिटेरियन हो तो आप ऑब्वियसली चिकन, मीट, फिशेस कंज्यूम करते होगे, तो उन तरह के फूड को भी किस तरह से इम्प्रूव कर सकते हैं हम अपने डे टू डे लाइफ में एंड एक लार्ज स्केल इंडस्ट्री में, इसके बारे में भी पूरा का पूरा डिस्क्रिप्शन आपको इस चैप्टर में मिलेगा। So let's start with the chapter improvement in food resources. चलो सबसे पहले बच्चों, इम्प्रूवमेंट का स्कोप क्या होता है, इम्प्रूवमेंट की जरूरत क्यों पड़ी हमें क्रॉप की यील्ड के लिए? क्योंकि जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है वैसे वैसे हम ये चीज नोटिस कर रहे हैं कि लैंड तो उतना ही है, है ना, एरिया तो बढ़ेगा नहीं लैंड का। लैंड तो एक फार्मर के पास मान लो एक बीघा जमीन है, एक कट्ठा जमीन है, जो भी आप एक नेटिव लैंग्वेज में यूज करते हो, 1000 स्क्वायर फीट जमीन है, वो उसी जमीन पे सारे के सारे क्रॉप्स अपने ग्रो कर रहे हैं ना, लेकिन उनके क्रॉप्स कितने सारे लोगों तक जा रहे हैं, यहाँ पर स्कोप का पॉइंट आ जाता है, यहाँ पे इम्प्रूवमेंट आ जाता है स्कोप का, ठीक है। So in India there has been a 4 times increase in the production of food grains. 4 times increase in the production of food grains. Already हम काफी अच्छा improve कर चुके हैं। From 1952 to 2010, अभी तो 2023 चल रहा है बच्चों, अभी तो और अच्छी खासी हमने इम्प्रूवमेंट कर रखी है। So how that journey began and how that journey went to this far, we'll study about that. Only 25% increase in the cultivable land area, जहां पे सिर्फ 25% ही कल्टीवेबल लैंड एरिया में इंक्रीज आया है, वहां पर हम 4 टाइम्स ज्यादा उसको इम्प्रूव कर चुके हैं food resources को, क्रॉप के, क्रॉप्स को ग्रो कराने के लिए, ठीक है। So that's the major group of activities जिसने इम्प्रूवमेंट लाया यहाँ पर इस फील्ड में, इस सेक्टर में। कौन-कौन से ऐसे मेजर सेक्टर्स रहे जिसके वजह से ये इम्प्रूवमेंट का स्कोप हमें नजर आया और हमने 4 टाइम्स, अगर हम कल्टीवेबल लैंड एरिया के कंपैरिजन में देखें तो 4 टाइम्स ज्यादा इंक्रीज हमें इम्प्रूवमेंट अच्छी मिली है फूड क्रॉप्स में। क्या-क्या अलग-अलग सेक्टर्स थे? क्रॉप की वैरायटी को हमने इम्प्रूव करने की कोशिश की। अब क्रॉप की वैरायटी क्या होती है इम्प्रूव करना, मतलब मान लो वैरायटी हमें अच्छी चाहिए, एक मान लो कोई ऐसा क्रॉप है जो बहुत जल्दी डिजीज हो जाता है, बहुत जल्दी उसमें कीड़े लग जाते हैं, एक ऐसा क्रॉप है जिसकी हाइट बहुत छोटी रह जाती है और हमें बड़ी अच्छी हेल्दी क्रॉप चाहिए उसकी, तो हम क्या करेंगे, दोनों को हाइब्रिडाइज करा लेंगे, उसकी वैरायटी इंप्रूव करेंगे, उसके जीन्स को मैनिपुलेट करने की कोशिश करेंगे, हर वो तरीका आजमाने की कोशिश करेंगे जिससे ये क्रॉप इंप्रूव हो सके। तो इसकी वैरायटी को सबसे पहले इंप्रूव कर लिया। नाउ क्रॉप के प्रोडक्शन का इंप्रूवमेंट, भाई प्रोडक्शन कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, कौन सी टेक्निक ऐसी लगा दे कि प्रोडक्शन ही इंप्रूव हो जाए। तो अलग-अलग टेक्निक्स आप, आप फार्मिंग के अलग-अलग प्रैक्टिसेस यूज कर सकते हो, इरिगेशन फैसिलिटीज को यूज कर सकते हो, मैन्योर्स एंड फर्टिलाइजर्स यूज कर सकते हो ताकि ज्यादा से ज्यादा न्यूट्रिएंट्स उस क्रॉप को मिले, राइट right? तो ये हो गया क्रॉप के प्रोडक्शन को इम्प्रूव करना। Then it's crop protection management. Crop को अगर प्रोटेक्ट नहीं करोगे तो इतनी मेहनत तो सब बेकार हो गई ना। क्रॉप की वैरायटी को आपने इम्प्रूव कर लिया, आपने इतनी मेहनत से बायोटेक्नोलॉजी फील्ड की हेल्प से आपने वैरायटी को ही इम्प्रूव कर दिया, उसके जीन्स को मैनिपुलेट कर लिया, आपने इतनी मेहनत से बनाया हुआ खाद, फर्टिलाइजर्स, मैन्योर्स, इन सबको यूज़ किया, यूटिलाइज किया आपने अपने क्रॉप को अच्छे तरीके से ग्रो कराने में। लेकिन बाद में क्या हुआ, just after sowing the crop, जैसे ही आपने उसको सो किया, उसे ग्रो कराया और उसे हार्वेस्ट करवा दिया, हार्वेस्टिंग के बाद वो सारे क्रॉप्स खराब हो गए या फिर हार्वेस्टिंग से पहले ही खराब हो गए, आप उसे प्रोटेक्ट ही नहीं कर पाए इंसेक्ट से या फिर कुछ ऐसे ड्रॉट एनिमल से या फिर किसी भी तरीके के फैक्टर से जिससे आपका क्रॉप बर्बाद हो गया या खराब हो गया, तब तो बुरा हो गया ना बहुत ज़्यादा। तो ये सारी चीज़ें हम लोग पढ़ेंगे सबसे पहले इम्प्रूवमेंट इन क्रॉप यील्ड्स वाले टॉपिक में। तो ये है टॉपिक नंबर वन। इसके बाद बहुत सारे टॉपिक्स हैं। सबसे पहले will study about how we are going to improve the crop yield. Yield क्या होता है? पैदावार, ठीक है, कितनी ज़्यादा क्वांटिटी में हमें वो क्रॉप्स मिल रहे हैं उसी को हम यील्ड कहते हैं, ठीक है। नाउ क्रॉप की वैरायटी को कैसे इम्प्रूव किया जा सकता है? आप सबको पता है क्रॉप्स जो है एक ऐसी चीज़ है जिससे आपको फूड मिलेगा, आपको खाना मिलेगा। आप आप दोपहर में बैठते हो खाना खाने के लिए, आपकी थाली में परोसा हुआ खाना जो है उसमें दाल है, चावल है, रोटी है, सब्जी है, सैलेड्स है, इतनी सारे अलग अलग तरह की चीज़ें हैं। तो इतने अलग अलग चीज़ों में आपको कितने अलग अलग तरह के न्यूट्रिएंट्स मिल रहे हैं। आपने कभी सोचा है इन न्यूट्रिएंट्स वाले क्रॉप्स को ग्रो करने में कितनी ज़्यादा मेहनत लग रही है? जब आप खाना वेस्ट कर रहे होगे तो ये ज़रूर सोचना, और तब सोचना जब मैं ये सारी चीज़ें आपको समझा चुकी होंगी। पहले देख लो, उसके बाद आपको सोचने लायक होगा कि जो खाना आप वेस्ट कर रहे हो उसके पीछे कितनी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट लगी, उसके पीछे कितनी ज़्यादा मेहनत लगी और कितनी बारी फेल होने के बाद फाइनली जाके आपके पास वो खाना पहुंचा है, ठीक है। Crop variety improvement is done by selecting good variety of crops. आपके लिए सोचो चुने चुने क्रॉप्स को ग्रो कराया गया है, चुनिंदा क्रॉप्स, ऐसा नहीं आशीर्वाद आटा का ऐड आता है, चुनिंदा गेहूं के दाने को पीस कर एक एक क्या बोलते हैं सुनहरे दानों को पीस कर आपके लिए बनती है फुली फुली सी रोटियां, ऐसा कुछ आता है ना। बहुत पहले मैं मैं देखती थी इस इस तरह के एड्स। उस समय नहीं समझ में आता था कि क्या चीज़ है, बट अब सोचो कि उस वीट के क्रॉप को ग्रो करने के लिए आपको उस पर्टिकुलर सीजन में आना पड़ेगा, उस सीजन का वेट करना पड़ेगा। अगर उस सीजन में किसी भी तरह की नेचुरल कैलामिटी आ गई और वो क्रॉप वेस्ट हो गया, पूरा एक साल बर्बाद हो जाता है उस फार्मर की लाइफ का। और वो फार्मर जिस अपने क्रॉप के बदौलत अपने घर को चला रहा है, उसकी लाइफ में कितना बुरा इम्पैक्ट पड़ जाता है। तो ये सब तो एक अलग चीज़ है, ये तो हम बहुत ही ज़्यादा, अ, इकोनॉमिक क्राइसिस के बारे में बात करने लग गए। फिलहाल हम बायोलॉजी में आ जाते हैं। सो, किस तरह से हम क्रॉप की वैरायटी को इम्प्रूव करेंगे? By selecting good variety of crops. ठीक है, सबसे पहला काम तो होगा सिलेक्शन करने का। सबसे पहला काम हो गया सिलेक्शन। ठीक है, सिलेक्शन हो गया। Now this will be done by hybridization. कैसे होगा हाइब्रिडाइजेशन भाई? It is a crossing between genetically dissimilar plant to obtain crops having useful characteristics like disease resistance, good quality and high yield. अब फॉर एग्जाम्पल आपके मम्मी पापा के बच्चे हो आप, यानी कि आपके मम्मी और आपके पापा दोनों की जीन्स आपके अंदर आई है, गुड जीन्स आपके अंदर अगर आई है, अगर आपके अंदर एक्सप्रेस हुई है, तो आप बहुत ही ज़्यादा अच्छे एक इंसान होगे, both physically, mentally, biologically, emotionally, in all the aspect. उसी तरीके से जब हम एक गुड क्वालिटी की वैरायटी, एक गुड वैरायटी की कोई क्रॉप सेलेक्ट कर रहे होते हैं, तो हम क्या देखते हैं कि एक प्लांट, एक क्रॉप जिसका एक पर्टिकुलर फीचर ऐसा है जो किसी में भी नहीं है, इतना शानदार फीचर है। फॉर एग्जाम्पल हाई यील्ड, ये वाला जो एक क्रॉप वन है ना, ये जो क्रॉप वन है, इसका जो सबसे शानदार फीचर है दैट इज हाई यील्ड। इतनी अच्छी पैदावार ये देता है कि मतलब थोड़े से ही मेहनत में बहुत सारी अच्छी हार्वेस्टिंग हो जाती है। एक दूसरा क्रॉप है क्रॉप टू, ठीक है, स्पीशीज सेम भी हो सकती है और थोड़ी बहुत डिफ-, डिफरेंट भी हो सकती है। सेम स्पीशीज यानी कि वीट और वीट, वीट का एक क्रॉप ऐसा है जो हाई यील्ड दे रहा हो, वीट का दूसरा क्रॉप ऐसा है जो फॉर एग्जाम्पल डिजीज रेजिस्टेंस हो, ठीक है। डिजीज रेजिस्टेंट का क्या मतलब है, उसमें कभी कीड़े लगते ही नहीं है, कोई ऐसी जीन जरूर होगी ना उसके अंदर, अच्छी वाली जीन जिसके वजह से उसको कभी कीड़े नहीं लग रहे, वो कभी बर्बाद नहीं हो रही उसकी फसल। इस वाले क्रॉप में इसकी क्वालिटी नहीं है और इस वाले क्रॉप में इसकी क्वालिटी नहीं है, पर हमें ये दोनों क्वालिटी एक ही क्रॉप में चाहिए। हम क्या करेंगे, हम इन दोनों की क्रॉसिंग करा देंगे। हम क्या करेंगे, हम इन दोनों को क्रॉस करा देंगे और इनसे जब हमें क्रॉप थ्री मिलेगा, इनका जो ऑफस्प्रिंग मिलेगा, उस ऑफस्प्रिंग के अंदर कौन-कौन सी क्वालिटी होगी, उसके अंदर हाई यील्ड भी होगा, और उसके अंदर डिजीज से लड़ने की क्षमता भी होगी, यानी कि वो डिजीज रेजिस्टेंट भी होगा। तो अब बताओ कि अगर आपको इन तीनों क्रॉप में से किसी एक को चूज करना पड़े तो आप कौन सा क्रॉप चूज करोगे? ऑब्वियसली क्रॉप थ्री चूज करोगे, जो कि एक हाइब्रिडाइज्ड क्रॉप है, एक हाइब्रिडाइज्ड वैरायटी है, एक ऐसी गुड वैरायटी है जिसे हाइब्रिडाइज करने के बाद तैयार किया गया है, राइट। तो this is the technique, this is the method that is used to improve the crop variety, ठीक है। फिर देखो हाइब्रिडाइजेशन इंटरवैराइटल भी हो सकता है। इंटरवैराइटल यानी कि दो अलग-अलग वैरायटीज, वैरायटीज हाई यील्ड वाला और मान लो ये वाला डिजीज रेजिस्टेंट वाला, अलग-अलग वैरायटी का है ये, ठीक है। या इंटरस्पेसिफिक हो सकता है, अलग-अलग स्पीशीज, जीनस सेम रहेगा। जैसे मान लो वीट का ट्रिटिकम एस्टिवम नाम है ना साइंटिफिक नेम, तो ट्रिटिकम के ही जीनस के अलग दूसरे स्पीशीज के साथ आप क्रॉस करा दो, ठीक है। दो स्पीशीज के बीच में भी क्रॉस, दो अलग-अलग स्पीशीज के बीच में भी क्रॉस हो सकती है। इंटरजेनरिक क्रॉस भी हो सकता है, दो अलग-अलग जेनरा जीनस के बीच में भी क्रॉप हो, अ, क्रॉस हो सकता है। पोटैटो और टमेटो दोनों एक ही फैमिली के हैं लेकिन उनका जीनस अलग-अलग है, ठीक है। समझ में आ रहा है आप लोगों, आप लोगों को? तो उन दोनों का क्रॉस करा दिया, बन गया पोमैटो। अब उस पोमैटो के अंदर क्या-क्या अच्छे अच्छे फीचर्स आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। अब अगर potato is rich in starch और टमाटो में विटामिन सी की मात्रा ज्यादा है, तो आप पोमैटो में ये दोनों चीजें एक्सपेक्ट कर सकते हो कि उसमें स्टार्च भी अच्छी क्वालिटी में हो, अच्छी क्वांटिटी में हो, और उसमें वो विटामिन सी रिच भी हो, है ना। वो पोमैटो जो भी एक नया ब्रीड तैयार होगा इन दोनों के क्रॉस के बाद। तो यही होता है वैरायटी का इंप्रूवमेंट कराना। अनदर वे क्या है improvement of crop variety, introducing a gene to obtain the desired characteristic. Gene manipulation, gene का आइसोलेशन करा दिया गया। जब आप हायर क्लासेस में जाओगे तो आपको पता चलेगा कि कैसे एक जीन को निकाल लिया जाता है, एक अच्छी जीन को निकाल के आइसोलेट करके उस जीन को जब बहुत ज़्यादा मल्टीप्लाई करवा दिया गया तो अलग-अलग क्रॉप्स में उसे इंसर्ट कर दिया गया, और फिर क्या हो गया, उन सारे क्रॉप्स में उस जीन की एक्टिविटी की वजह से वो जीन जिस चीज़ में भी बहुत ज़्यादा, अ, मतलब स्पेसिफिक है ना, फॉर एग्जाम्पल वो जीन ऐसा जीन है जो कभी भी वायरस का अटैक नहीं होने देगा क्रॉप में, या किसी भी तरह के इंसेक्ट या फिर माइक्रोब का अटैक नहीं होने देगा प्लांट में, क्रॉप्स में, वो वाला जीन हमने उस क्रॉप में इंसर्ट कर दिया एंड नाउ आराम से निश्चिंत होके पूरे क्रॉप को ग्रो करा रहे हैं। हमें पता है कि उसमें किसी भी तरह की बीमारी नहीं होने वाली है।
कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, ठीक है। तो जीन का मैनिपुलेशन करके भी हम इम्प्रूव कर सकते हैं क्रॉप की वैरायटी को, और इस मेथड को हम कहते हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स। क्या कहते हैं? जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स। जीन के लेवल पर जब हम मॉडिफिकेशन करते हैं, जब हम ऑल्टरेशन करते हैं, जब हम किसी तरह के चेंजेस लेकर आते हैं जीन के लेवल पर क्रॉप्स के अंदर, तो हम उसे कहते हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स, राइट। चलिए नाउ क्रॉप वैरायटी अलग-अलग चीजों में हो सकती है, ठीक है। फॉर द फॉलोइंग, सबसे पहले हायर यील्ड के लिए क्रॉप की वैरायटी को इम्प्रूव किया जा सकता है ताकि उसकी प्रोडक्टिविटी पर एकड़ बढ़ती चली जाए। थोड़ा कम एफर्ट डालो और ज्यादा प्रॉफिट कमाओ, ये तो सब चाहते हैं ना। और ये फार्मिंग के एस्पेक्ट में तो जरूर होना चाहिए, जिस हिसाब से सिर्फ और सिर्फ 25% कल्टिवेबल लैंड एरिया बढ़ा है और उस, उस क्रॉप को यूटिलाइज करने वाले, कंज्यूम करने वाले पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा बढ़ी हुई है और हर साल पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है सो मेनी फोल्ड्स, ठीक है। बायोटिक और एबायोटिक रेजिस्टेंस भी होना चाहिए किसी भी क्रॉप में, इसके लिए भी हम क्रॉप की वैरायटी को इम्प्रूव कर सकते हैं। What do you mean by biotic and abiotic resistance? दो तरह के फैक्टर्स होते हैं। बायोटिक फैक्टर्स को हम कहते हैं living factors. Biotic factors are the living factors. For example pest हो गए, इंसेक्ट हो गए, ठीक है, ड्रॉट एनिमल्स हो गए। ड्रॉट एनिमल्स मतलब कि जो, जो खा जाते हैं ना, सारे फसल को खाने वाले जो एनिमल्स होते हैं। बकरी, बकरी को छोड़ दो खेत में, सारा अनाज खा जाएगी। उसको क्या है, उसको थोड़ी ना पता है कि इससे पैसा आने वाला है, इससे कितने सारे लोगों के घर में खाना जाने वाला है, उसे कुछ मतलब नहीं है। तो ड्रॉट एनिमल्स, सॉरी ये ड्रॉट नहीं, ये फॉडर एनिमल्स कहलाएँगे। Fodder, fodder animals. Draught animals वो होते हैं बच्चों जिनको यूज किया जाता है, जिनको यूज किया जाता है लेबर के लिए, लेबर के पर्पस के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। तो कुछ ऐसे बैल होते हैं, ठीक है, कुछ ऐसे ऑक्सेस बुल्स होते हैं जिनको यूज कर किया जाता है लेबर वाले पर्पस के लिए, ठीक है। तो ये हो गया biotic resistance, biotic factors. Abiotic factors क्या होंगे? एबायोटिक फैक्टर्स, मान लो बहुत तेज आंधी आ गई, उस विंड के वजह से, उस विंड की वेलोसिटी और के वजह से क्या हो गया, बहुत सारे फसल जो है वो उड़ ही गए, ठीक है। वाटर, गलत मौसम में बारिश हो गई, जिस मौसम में बारिश नहीं होनी चाहिए थी, जिस टाइम पे बारिश नहीं होनी चाहिए थी, जिस टाइम पे बारिश होने से फसल खराब हो सकती है, उसी वक्त बारिश हो गई। विंड, वाटर, ठीक है। इस तरह के जो नॉन लिविंग फैक्टर्स होते हैं उसे हम कहते हैं एबायोटिक फैक्टर। मान लो सूखा पड़ गया, ड्रॉट आ गया, जिस साल बारिश होनी चाहिए उस साल बारिश ही नहीं हुई, बिना पानी के ही सारे क्रॉप्स जो है वो मर गए, ठीक है। मान लो सैलिनिटी हो गई, खारे खारा हो गया वो वहाँ उस जगह का सॉइल जो नहीं होना चाहिए था, ठीक है। हीट, कोल्ड एटसेट्रा, ये सारे जो फैक्टर्स हैं ये सब हैं एबायोटिक फैक्टर्स। और जितने भी डिजीज कॉजिंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो क्या हो जाते हैं, बायोटिक फैक्टर्स। इनसे भी बचाने के लिए हमें इम्प्रूव करना पड़ता है क्रॉप्स को, ठीक है। चेंज इन मैच्योरिटी ड्यूरेशन, अब कुछ ऐसे क्रॉप्स होते हैं ना जिनका लॉन्ग ड्यूरेशन ऑफ मैच्योरिटी होता है, तो जितनी लंबी टाइम पीरियड होगी ना उनको मैच्योर होने में, उस टाइम पीरियड के अंदर तो बहुत कुछ हो सकता है भाई। अचानक से मान लो लोकस्ट अटैक हो गया, इतने सारे कीड़े घूमने लग गए और और सारी फसल को बर्बाद कर दिया। अब ठीक उसी दिन पहले अगर हार्वेस्टिंग हो चुकी होती तो वो बच सकते थे। मान लो जिस मौसम में बारिश नहीं होनी चाहिए थी बारिश ही हो गई। अगर लॉन्ग ड्यूरेशन होगा ना बच्चों, किसी भी क्रॉप के ग्रो करने का टाइम पीरियड, किसी भी क्रॉप के मैच्योर होने का टाइम पीरियड, तो जितनी ज़्यादा लॉन्ग ड्यूरेशन होती है उतने ज़्यादा चांसेस होते हैं कि उस क्रॉप में कोई ना कोई खराबी आ सकती है, है ना, या वो क्रॉप किसी भी वजह से बर्बाद हो सकता है। अगर शॉर्ट ड्यूरेशन होगा तो इससे क्या फ़ायदा होगा, पहले तो हम उस पर्टिकुलर लैंड में उस पर्टिकुलर सीजन में और ज़्यादा क्रॉप्स को ग्रो कर सकते हैं। दूसरी बात ये होगी शॉर्ट ड्यूरेशन की वजह से हम ज़्यादा यील्ड पा सकते हैं, तो ये हायर यील्ड को भी इंडिकेट करेगा, कनेक्ट करेगा कहीं ना कहीं, right. Reduce the duration between sowing and harvesting so that farmers can grow multiple crops during the year. अब multiple crops during the year से मेरा मतलब है, आपको पता होगा ना कितने टाइप्स ऑफ क्रॉप्स होते हैं। राबी क्रॉप्स होते हैं, खरीफ क्रॉप्स होते हैं और जैद क्रॉप्स होते हैं। राबी क्रॉप्स जो है वो विंटर में सो किए जाते हैं और उसकी हार्वेस्टिंग मार्च अप्रैल के टाइम पे होती है। खरीफ क्रॉप्स जो होते हैं वो जून के अप्रॉक्स सो किए जाते हैं और उसकी हार्वेस्टिंग अक्टूबर नवंबर के टाइम पे होती है। बीच में जितना भी टाइम पीरियड बचता है ना उसमें हम जैद क्रॉप्स को ग्रो करा सकते हैं। जैद क्रॉप्स में कौन-कौन से क्रॉप्स आ जाएंगे, वाटरमेलन आ जाएगा, मस्क मेलन आ जाएगा, क्यूक्यूम्बर आ जाएंगे, कुछ वेजिटेबल्स आ जाएंगे, कुछ फॉडर क्रॉप्स आ जाएंगे, चारा जो जो हम खिलाते हैं अपने कैटल्स को वो सब आ जाएंगे, है ना। तो इससे क्या हो गया, जितना शॉर्ट ड्यूरेशन किसी भी क्रॉप के मैच्योरिटी का उतना ज़्यादा हम मल्टीपल क्रॉप्स को ग्रो कर सकते हैं, उतनी ज़्यादा हमारे पास यील्ड आएगी और उतना ज़्यादा इकोनॉमिक बेनिफिट हमें मिलेगा, राइट।
So this is the scope, this is the reason कि क्यों क्रॉप की वैरायटी को इम्प्रूव किया जाता है। वाइडर अडेप्टेबिलिटी, अब एक रीजन ये भी है, बहुत सारे क्रॉप्स ऐसे होते हैं जो किसी भी तरह के हार्श क्लाइमेट पे अडेप्ट नहीं कर पाते, तो वाइडर अडेप्टेबिलिटी, अगर अलग-अलग डिफरेंट क्लाइमेटिक कंडीशंस में भी वो क्रॉप अडेप्ट कर रहा है खुद को, ये बहुत बड़ी बात हो गई ना। कुछ क्रॉप्स ऐसे होते हैं जो आपको सिर्फ सदर्न इंडिया में ज़्यादातर मिलेंगे, ठीक है। कुछ क्रॉप्स ऐसे होते हैं जो नॉर्दर्न इंडिया का स्टेपल फूड होता है, नॉर्दर्न इंडिया में ज़्यादा उसकी पैदावार होती है, ज़्यादा उसको ग्रो कराया जाता है। कुछ क्रॉप्स ऐसे होते हैं जो ऑल ओवर द कंट्री, हर एक क्लाइमेटिक, डिफरेंट क्लाइमेटिक रीजन में उसे ग्रो किया जा सकता है and they are very adaptable to all kind of temperature, to all kind of atmospheric condition, to all kind of environmental factors. किसी भी तरह के एनवायरमेंटल फैक्टर्स में रख दो उसे, वो ग्रो, ग्रो कर जाएगा और वहां पे उसकी बहुत अच्छी पैदावार होगी। तो ये वाली जो क्वालिटी है ये तो सबसे ज्यादा मोस्ट डिमांडिंग वाली क्वालिटी हो गई है ना। सो वाइडर अडेप्टेबिलिटी के लिए भी हम इसे ग्रो कराते हैं। डिजायरेबल एग्रोनॉमिक कैरेक्टर्स, कुछ ऐसे कैरेक्टर्स जैसे कि टॉलनेस और ब्रांचिंग ज़्यादा यूजफुल होती है फॉडर क्रॉप्स के लिए, ताकि जितनी ज़्यादा बड़ी पेड़ क्रॉप होगी उतना ज़्यादा जो चारा है उसमें से निकलेगा, है ना। और ड्वार्फनेस, शॉर्टनेस जो है वो डिजायरेबल होता है सीरियल क्रॉप्स के लिए। क्यों सीरियल क्रॉप्स को शॉर्ट होना चाहिए, हाइट में ड्वार्फ होना चाहिए? ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो न्यूट्रिएंट्स वो सॉइल से ले रहे हैं उस न्यूट्रिएंट का यूटिलाइजेशन उस पर्टिकुलर क्रॉप, गेहूं के दाने बनने में लगे, ना कि उसकी ब्रांचिंग और उसके टॉलनेस में लगे। समझ रहे हो आप? आपके पास अगर दस रुपए हैं तो आप उस दस रुपए को बेस्ट यूटिलाइज जगह पर ही खर्च करोगे ना, बेस्ट जगह पे खर्च करना चाहोगे, ऐसे जगह पे नहीं खर्च करना चाहोगे कि वहां पे आपका कुछ खास यूज तो था नहीं। ठीक है, समझ में आ रहा है? चलो आगे चलते हैं। नाउ अगला है हमारा क्रॉप का प्रोडक्शन इंप्रूवमेंट। क्रॉप को कैसे इंप्रूव कर सकते हैं उसकी प्रोड्यूस के हेल्प से, ठीक है। सो क्रॉप का प्रोडक्शन मैनेजमेंट जो है वो इंक्लूड करता है न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट, जो मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताया था कि अगर आप उसके न्यूट्रिएंट्स की क्वांटिटी अगर आप अच्छी रख रहे हो ना तो ऑब्वियसली उसका प्रोडक्शन बढ़ जाएगा, उसकी यील्ड बढ़ जाएगी। इरिगेशन और क्रॉपिंग मैनेजमेंट, इरिगेशन एक ऐसी टेक्निक है जो आजकल बहुत ज़्यादा वाइडली एक्सेप्टेबल है एंड हर जगह फार्मर्स इस टेक्निक को यूज़ कर रहे हैं जिससे उनका प्रोड्यूस लार्ज अमाउंट में हो रहा है। क्रॉपिंग मैनेजमेंट, क्रॉप के क्रॉपिंग करने के भी अलग-अलग प्रैक्टिसेस होते हैं, अलग-अलग उसके टेक्निक्स होते हैं वो भी अभी हम लोग देखेंगे, डिस्कस करेंगे। न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट, प्लांट जो है ना वो न्यूट्रिएंट्स लेता है एयर से, वाटर से एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली सॉइल से भी। So there are 16 type of nutrient जो रिक्वायर्ड होते हैं by plants for their proper growth. उन 16 टाइप ऑफ न्यूट्रिएंट्स में कुछ ऐसे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो मैक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं। मैक्रो न्यूट्रिएंट्स यानी कि ज़्यादा लार्ज क्वांटिटी में जो चाहिए प्लांट को न्यूट्रिएंट्स, वो कहलाता है मैक्रो न्यूट्रिएंट। जैसे नाइट्रोजन, बिना नाइट्रोजन के they won't be able to survive. Phosphorus चाहिए होता है, पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम और सल्फर भी चाहिए होता है ज्यादा से ज्यादा अमाउंट में, लार्ज क्वांटिटी में, ठीक है। और जो बाकी के 7 होते हैं ना, they are required in small quantity और इसीलिए उन्हें माइक्रो न्यूट्रिएंट बोला जाता है। माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में कौन-कौन से न्यूट्रिएंट्स इंक्लूड होते हैं? Iron, magnesium, boron, zinc, copper, molybdenum और क्लोरीन। ये सारे स्मॉल अमाउंट में ही रिक्वायर्ड होते हैं, इनकी बहुत ज्यादा लार्ज क्वांटिटी रिक्वायर्ड होती नहीं है, ठीक है। एयर तो सप्लाई कर देता है ऑक्सीजन और, अ, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर सप्लाई कर देता है हाइड्रोजन और कुछ रिमेनिंग कुछ, अ, छोटे-छोटे 13 न्यूट्रिएंट्स जो ऑब्टेन होते हैं सॉइल से, ठीक है। तो ये हो गया न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट। अब हम बात करते हैं इरिगेशन के बारे में। इरिगेशन टेक्निक बहुत ही, अ, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से and as a general knowledge also आपको पता होना चाहिए कि इरिगेशन क्या होता है। Wells, canals, river lift system, tanks और डैम्स, ये सब किस किस पर्पसेस के लिए यूज किए जाते हैं। So what is irrigation? It is a supply of water to the crops is called irrigation. अब ऐसा नहीं होता है कि supply of water to the crop है तो जैसे आपके घर में गार्डन्स में फ्लावर्स लगे हुए हैं गमलों में, आपने उसमें पानी डाल दिया तो आपने इरिगेशन कर लिया, that is not the case. उस तरीके से अगर आप अपने खेतों में बाल्टी बाल्टी भर पानी फेंके जा रहे हो, डाले जा रहे हो, तो ऐसे तो क्रॉप्स कभी नहीं ग्रो कर पाएँगे। कहीं पे पता चला बहुत ज़्यादा पानी है, कहीं पे पता चला बिल्कुल भी पानी नहीं है, तो ऐसे करके उस पर्टिकुलर एरिया में ही पैचेस बन जाएँगे जहाँ पे अच्छी क्रॉप ग्रो करेगी, जहाँ पे खराब क्रॉप ग्रो करेगी, ठीक है। तो एक टेक्निक होता है हर चीज का। Water is necessary for the proper growth of plant and helps to increase the crop yield, you know that very well. कोई भी प्लांट है, किसी भी तरह का प्लांट सेल है, जब तक उसे वाटर नहीं मिलेगा एडिक्वेट अमाउंट में, वो टर्जिड नहीं हो पाएगा, उस प्लांट सेल जो है वो अच्छे से ग्रो नहीं कर पाएँगे। So different kinds of irrigation systems are used to supply water to agricultural land. उसमें से कौन-कौन से अलग-अलग सिस्टम्स हैं? सबसे पहले कुएँ से तो हम पानी आसानी से क्रॉप्स में डलवा सकते हैं। So there are two types of wells called dug wells और ट्यूब वेल्स। ट्यूबवेल आप लोगों को पता होगा, ऐसे ऐसे करके ट्यूबवेल से आप पानी निकालते हो ना। सो इन डग वेल्स, जो कुआँ जिसको हम कहते हैं, Water is collected from water bearing strata. Tube wells में water is collected from deeper strata. मतलब हर एक स्ट्रेटिफिकेशन होती है ना लैंड की, सबसे ऊपर वाले लेयर में कितना पानी होगा, उसके नीचे वाले लेयर में कितना पानी होगा। जितना ज़्यादा डीप जाओगे उतना ज़्यादा आपको प्योर और अच्छा क्वालिटी का पानी भी मिलेगा, न्यूट्रिएंट्स और मिनरल्स वाले पानी मिलेंगे। आपके घर में भी मोटर लगा हुआ होगा, अपने घर पे मम्मा पापा से पूछना, उनसे पूछना कि ट्यूबवेल का जो पानी है ना वो कितने deep deep of the land से आ रहा है, कितना डीप है वो लैंड, ठीक है। तो वो बताएँगे आपको कि ट्यूबवेल जो हमने ट्यूबवेल लगाया है ना बेटा, वो बहुत पचास फीट नीचे से पानी लेकर आता है, तभी तो इतना प्योर पानी तुमको मिल रहा है, ऐसे करके वो बताएँगे, फिर आप समझ जाओगे, ठीक है। Canal system, in this system canals receive water from reservoirs or rivers and distributed to fields. तो canals छोटे-छोटे बनाए जाते हैं किसी भी रिवर या फिर किसी भी ऐसे सोर्स ऑफ वाटर से लेकर उस एग्रीकल्चरल लैंड तक छोटे-छोटे कनाल्स बनेंगे जो कॉन्स्टेंटली एक एडिक्वेट अमाउंट ऑफ वाटर को सप्लाई करेगा लैंड के अंदर। नाउ रिवर लिफ्ट सिस्टम का क्या मतलब होता है इसमें ना, in this system water is lifted from river to irrigate field close to river. जो भी रिवर्स किसी भी तरह की नदी, नदियों से क्लोज वाले जितने भी, अ, फार्मिंग लैंड्स होते हैं, एग्रीकल्चरल लैंड्स होते हैं ना, वहाँ पे रिवर लिफ्ट सिस्टम यूज किया जाता है। डायरेक्टली रिवर से पानी आता जा रहा है बिना किसी प्रॉब्लम के, बहुत ही हैसल फ्री टेक्निक है। Tanks, these are the small storage reservoirs which supply water to fields. Tanks तो आपके घर पे भी लगे होंगे, कहते हैं ना पानी की टंकी भर गई बंद कर दो, है ना। तो those tanks are also used in agricultural land also for the, for the production of your crops. Check dams, these are used to stop rain, rainwater from flowing away and helps to increase groundwater level and reduce soil erosion. Check dams बहुत सारे अलग-अलग जगहों पर डैम्स बने हुए होते हैं। उनका काम होता है कि अगर किसी साल बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, जैसे इस साल हिमाचल वाले एरियाज में बहुत बारिश हुई, तो डैम्स खोलने पड़ गए क्योंकि वो ओवरफ्लो करने लग गया था, और डैम्स के खोलने की वजह से रिवर का जो ले-, लेवल होता है ना वो काफ़ी अप हो गया, जिसके वजह से फ्लडिंग हो गई। तो ये तो ऐसा केस हो गया कि ज़्यादा बारिश हो गई एंड क्लाउड बर्स्ट हो गया, ये हो गया, वो हो गया। यूजुअली डैम्स को इसलिए लगाया जाता है, प्लेस किया जाता है ताकि वो चेक करे excess amount of water flowing in the river, ताकि इससे क्या होगा, सारे के सारे फसल एकाएक बह के ना निकल जाए, ठीक है। तो इससे वो बचाते हैं क्रॉप्स को, ठीक है।
That will reduce the soil erosion. Soil erosion आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से पता है। अगर उस पानी को हम डैम के थ्रू कलेक्ट करके रखते हैं एक जगह पर या फिर रोक कर रखते हैं थोड़ा थोड़ा देर के लिए, तो इससे क्या होता है ना, that water seeps deep inside the layer of the soil, जिससे ग्राउंड वाटर का लेवल इंक्रीज होता है। कहते हैं ना कि इस साल तो बारिश ही नहीं हुई, ट्यूबवेल चला रहे हैं, पानी ही नहीं निकल रहा है। क्यों? क्योंकि ट्यूबवेल जो है ना वो बहुत डीप तक उसको आ, रखा गया है। ट्यूबवेल की जो लेयर है ना बहुत डीप चली गई है और उसके वजह से पानी तो ग्राउंड वाटर में है नहीं, क्योंकि सारा पानी तो सूख गया। अब अगर ज़्यादा बारिश होगी तभी जाके ग्राउंड वाटर में पानी भरेगा, तब आपके ट्यूबवेल चलाने के बाद पानी उसमें से निकलेगा। अब आपको रिलेट हो रहा होगा अपनी डेली लाइफ से कि किस तरीके से ये सारा सिस्टम रिलेटेबल होता है किसी भी तरह के क्रॉप के प्रोडक्शन को इम्प्रूव करने के लिए। नाउ बच्चों, अब हम लोग पढ़ेंगे क्रॉपिंग पैटर्न्स। अलग-अलग क्रॉप करने के पैटर्न्स भी होते हैं जिससे हम उसकी पैदावार बढ़ा सकते हैं, जिससे हम उसका प्रोड्यूस बढ़ा सकते हैं, उसकी यील्ड बढ़ा सकते हैं। So there are different ways of growing crops that are used for maximum benefit. These include mixed cropping, सबसे पहला और सबसे important useful type of cropping होता है। इंटरक्रॉपिंग भी बहुत ही ज्यादा यूजफुल है एंड क्रॉप रोटेशन तो है ही, ठीक है। तीनों आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, जल्दी से फटाफट से देखो। मिक्स्ड क्रॉपिंग, जहां पर हम दो या दो से ज्यादा क्रॉप्स को साइमल्टेनियसली ग्रो कर रहे होते हैं in the same field, simultaneously at the same time, in the same field at the same time, two और मोर देन टू क्रॉप्स, ठीक है। एग्जाम्पल मान लो वीट और ग्राम को एक साथ हमने ग्रो करा दिया, वीट और मस्टर्ड को एक साथ ग्रो करा दिया, ग्राउंडनट और सनफ्लावर को एक साथ ग्रो करा दिया। इससे रिड्यूस होता है रिस्क कि अगर एक क्रॉप फेल भी हो गया ना, मान लो एक क्रॉप में कीड़े लग गए या एक क्रॉप में क्या हो गया, किसी भी वजह से वो उसका क्वालिटी अच्छा नहीं रहा होगा, वो ग्रो ही नहीं कर पाया, that crop failed to grow, आपके पास फिर भी बैकअप प्लान के लिए, बैकअप ऑप्शन के लिए एक अच्छा खासा दूसरा क्रॉप रहेगा जिसे आपने साइमल्टेनियसली उसी के साथ ग्रो कराया हुआ होता है, ठीक है। तो इससे वो सीजन आपका वेस्ट नहीं होगा जिस सीजन में आपने अपने लैंड को यूटिलाइज किया क्रॉप को ग्रो कराने के लिए, वो सीजन भी वेस्ट नहीं हुआ, वो लैंड भी वेस्ट नहीं हुआ। आपको दो में से कोई एक तो क्रॉप की हार्वेस्टिंग अच्छी मिलनी ही मिलनी है, एटलीस्ट आपको इतना पता होता है। तो रिस्क रिड्यूस होना भी एक अच्छा प्रोड्यूस होने के बराबर ही कहलाता है।
Intercropping, what is intercropping? It is the growing of two or more crops simultaneously in the same field in alternate rows. वैसे तो जो मिक्स्ड क्रॉपिंग है उसे मिक्स कर दिया गया, ठीक है, उसको बाद में उसकी छटैया होगी, उसको छाटा जाएगा, लेकिन जब इंटरक्रॉपिंग होती है तो हम अलग-अलग रोज बना देते हैं। जैसे मान लो ये लैंड है तो ऐसे करके ना हम रोज बना देंगे, तो इसमें क्रॉप वन, इसमें क्रॉप टू, इसमें क्रॉप वन, इसमें क्रॉप टू, इसमें क्रॉप वन, ऐसे करके हम उसको ऑल्टरनेटिव पोजीशन पर, या फिर शुरू के तीन रोज क्रॉप वन के लिए, बाद के तीन रोज क्रॉप टू के लिए, ऐसे करके हम रोज अलग-अलग उसमें बना देते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल मेज और सोयाबीन को हम इंटरक्रॉपिंग कर सकते हैं, मिलेट और काउपी के साथ हम इंटरक्रॉपिंग कर सकते हैं। तो जो क्रॉप्स जिसकी डिफरेंट न्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट होती है ना, उसे सेलेक्ट किया जाता है। जिसकी, जिस क्रॉप की अलग-अलग न्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट होती है, ऐसे क्रॉप को सेलेक्ट किया जाता है जिससे बेटर यूज ऑफ न्यूट्रिएंट मिलता है and there is spread, preventing the spread of diseases to all plant of the same crop. समझ में आया इसका मतलब? नहीं आया तो मैं फिर से समझा देती हूँ। इंटरक्रॉपिंग में सबसे पहले तो हम दो या दो से ज्यादा क्रॉप को एक ही बार में एक ही साथ में ग्रो कराते हैं ऑल्टरनेट टाइप ऑफ रोज बना के, और उन क्रॉप्स की जो डिमांड है ना न्यूट्रिएंट की, एक को ज्यादा फास्फोरस चाहिए, दूसरे को ज्यादा कैल्शियम चाहिए ग्रो करने के लिए, तो ऐसे तरह के क्रॉप्स की हम, अ, कॉम्बिनेशंस ले लेते हैं और उसे ग्रो करा देते हैं। इससे क्या होता है, एक टाइम पर सॉइल एक किसी एक क्रॉप को सिर्फ और सिर्फ कैल्शियम ज़्यादातर दे रहा होता है और वो ही, वही सॉइल किसी दूसरे प्लांट को फास्फोरस ज़्यादा दे रहा होता है। तो एक ही टाइम पे दोनों क्रॉप को equal amount of nutrient availability मिल गई और वो अच्छे तरीके से ग्रो कर गया, उसकी हार्वेस्टिंग भी हो गई और अच्छे से प्रोड्यूस हमें मिल जाती है उस क्रॉप की। तो this is the intercropping pattern. Crop rotation देखो क्या होगा। क्रॉप रोटेशन थोड़ा सा डिफरेंट है। It is the growing of different crop in the same field in succession. Succession का क्या मतलब होता है? मान लो growing leguminous crop after growing cereal crop helps to increase soil fertility. If crop rotation is done properly तो हम एक साल के अंदर दो से तीन क्रॉप्स को आसानी से ग्रो करा सकते हैं, वो भी प्रॉफिटेबली। क्यों यहाँ पर लिखा कि सीरियल क्रॉप के ग्रो होने के बाद लेग्यूमिनस क्रॉप को ग्रो कराना चाहिए? क्योंकि इससे सीरियल क्रॉप को के लिए जितने भी न्यूट्रिएंट्स खर्च हुए ना, वो न्यूट्रिएंट्स रिटेन हो जाएँगे जब तक लेग्यूमिनस प्लांट ग्रो कर रहा होगा, क्योंकि लेग्यूमिनस प्लांट को दूसरी तरह की न्यूट्रिएंट की रिक्वायरमेंट होगी तो उस टाइम पे दूसरा न्यूट्रिएंट खर्च हो रहा होगा।
समझ रहे हो आप लोग? न्यूट्रिएंट्स तो सारे के सारे प्रेजेंट है सॉइल के अंदर, मैक्रो न्यूट्रिएंट्स भी है, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भी हैं। मैक्रो न्यूट्रिएंट्स तो ज़्यादातर हमें एयर और वाटर से भी मिल जाता है, पर उसके अलावा भी सॉइल में बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स हैं। तो अगर हम इंटरक्रॉपिंग अच्छे तरीके से कर रहे हैं, एक फसल उगा, बन, उगा दिया, जैसे ही उसकी कटाई हुई उसके बाद दूसरा फसल दूसरे तरीके की ब्रीड का, दूसरी वैरायटी का फसल हमने उगाया, सेम ही फसल नहीं, वीट, वीट हार्वेस्ट करने के बाद वीट ही नहीं उगा रहे हम, ठीक है, तो लेग्यूमिनस प्लांट्स उगा रहे हैं, दाल वाले, पल्सेस वाले, ठीक है। तो इस तरीके से हम क्रॉप का प्रोड्यूस इंप्रूव कर सकते हैं, क्रॉप की यील्ड को इंप्रूव कर सकते हैं। Now coming to crop protection improvement, जो लास्ट टॉपिक होगा इस टॉपिक के अंदर, मतलब कि क्रॉप्स के अंदर, क्रॉप इंप्रूवमेंट के अंदर, तो क्रॉप का प्रोटेक्शन कैसे इंप्रूव करना है भाई। So crop in the field are damaged by weeds. Weeds क्या होते हैं? अनवांटेड प्लांट्स, अनवांटेड प्लांट्स। क्यों अनवांटेड प्लांट्स नुकसानदायक है क्रॉप्स के लिए? क्योंकि वही प्लांट सारा का सारा न्यूट्रिएंट ले लेंगे तो क्रॉप्स को क्या मिलेगा? कुछ नहीं मिलेगा। तो ये क्या है, कहलाते हैं वीड्स। इंसेक्ट पेस्ट, जो कीड़े लग जाते हैं ना फसलों में, डिजीजेस, वायरस, बैक्टीरिया, फंगस, कुछ भी लग सकता है भाई, इनको तो कोई देख भी नहीं पा रहा, कैसे मारोगे जिसको तुम देख ही नहीं पा रहे हो, तो उसको भी प्रोटेक्ट करना पड़ेगा ना किसी तरह। वीड्स क्या है? अनवांटेड प्लांट्स है जो ग्रो कर जाते हैं फील्ड के अंदर। एग्जाम्पल इसका है जैंथियम, पार्थेनियम। पार्थेनियम को कैरेट ग्रास भी बोला जाता है, Cypernius, Rhodontus etcetera. They complete, they compete with the crop for food, space, sunlight, use nutrient and reduce crop yield. आप समझ रहे हो कि ये ना इंसेक्ट्स और माइक्रोब्स से भी ज़्यादा खतरनाक हो जाते हैं वीड्स, क्योंकि एक तो वो जगह भी ले लेंगे, वो सॉइल और लैंड भी ले लेंगे, वो सनलाइट भी ले लेंगे, वो वाटर भी ले लेंगे, वो सारी उन, वो सारी चीज़ें यूटिलाइज कर लेंगे जिस पे क्रॉप्स का, अच्छी क्रॉप्स का हक था, ठीक है, राइट था। तो ऐसा हमें नहीं होने देना है, तो हमें वीड्स को हटाना पड़ेगा, एलिमिनेट कराना पड़ेगा। उसके लिए हमें प्रोटेक्शन मैनेजमेंट चाहिए, अच्छी इम्प्रूव्ड प्रोटेक्शन मैनेजमेंट चाहिए। सो, इंसेक्ट का जो पेस्ट, पेस्ट वगैरह होते हैं ना, they usually damage root, stem और लीव्स, और सक कर देते हैं सेल के सैप को और स्टेम को बोर कर देते हैं इनसाइड एंड फ्रूट्स के अंदर भी बोर कर देते हैं। यानी कि कभी-कभी आप देखते होगे लीव्स में ना छोटे-छोटे होल्स प्रेजेंट है, छेद हो गया है, फ्रूट्स आधे खोखले हो गए, वो सब क्या है? Boring, boring of fruit stems and leaves due to pest. तो ये सब हमें नहीं होने देना है। They can reduce crop yield, obviously they will reduce crop yield. Diseases जो है वो पैथोजन से हो सकते हैं, viruses, bacteria, fungi, and reduce करेंगे क्रॉप यील्ड को। वीड, इंसेक्ट पेस्ट और diseases can be controlled by using chemicals. कौन कौन से केमिकल्स, ध्यान से देखो। वीडीसाइड्स, कुछ ऐसे केमिकल्स जो वीड के लिए घातक है, फेटल है, वीड सारे मर जाएँगे वीडीसाइड्स यूज करने के बाद। पेस्टिसाइड्स, ऐसे केमिकल्स जो जिससे इंसेक्ट मर जाएँगे सारे के सारे। फंजीसाइड्स, फंगस पनप ही नहीं सकता फंजीसाइड्स यूज करने के बाद, ऐसा वो केमिकल है। So they are sprayed on crop plants, उसे स्प्रे किया जाता है क्रॉप प्लांट्स में for treating seeds and soil. Soil को भी प्रोटेक्ट करके रखना है ना, पता चला कि जिस सॉइल से न्यूट्रिएंट ले रहे हैं वही सॉइल कंटामिनेट हो चुका है। अब तो जितना भी न्यूट्रिएंट जा रहा है क्रॉप्स के अंदर वो सारे कंटामिनेटेड न्यूट्रिएंट्स है। पता चला जो क्रॉप्स ग्रो हुई है वो जहरीली हो गई, पॉइजनस हो गई, ऐसा नहीं कर सकते। तो हमें सॉइल को भी बचा के रखना होता है। Since these chemicals are poisonous, excessive use नहीं करना चाहिए इन केमिकल्स का, ताकि इन्वायरमेंटल पोल्यूशन से हम उसे बचा के रखें। ठीक है, चलो बात करते हैं हम मैन्योर्स की। मैन्योर्स भी कुछ ऐसे, अ, टेक्निक्स में आ जाता है ना, जिससे हम क्रॉप को प्रोटेक्ट करके रख सकते हैं। Manures is prepared by the decomposition of plant and animal waste. Since ये बहुत ही ज़्यादा बायोडिग्रेडेबल टेक्निक होता है मैन्योर का प्रिपरेशन, इसमें किसी भी तरह के हार्मफुल केमिकल या सब्सटेंसेस का यूज नहीं होता। इसे हम इजीली अपने घर पे भी प्रिपेयर कर सकते हैं और ये काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होता है क्रॉप के ग्रोथ के लिए। इट कंटेन्स ऑर्गेनिक मैटर, सबसे प्योर है, ऑर्गेनिक है, ऑर्गेनिक है तो मतलब इजीली डिकम्पोज भी हो जाएगा। And nutrients help to increase soil की फर्टिलिटी। सॉइल की फर्टिलिटी इंक्रीज होगी तो फर्टिलाइजर की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, है ना, फिर आज अच्छे तरीके से क्रॉप ग्रो करेगा। It also help to reduce use of fertilizer and recycle farm waste and protect the environment. अभी बताया मैंने ना, फर्टिलाइजर की जरूरत ही नहीं पड़ेगी अगर मैन्योर्स को हम यूज कर रहे हैं फर्टिलिटी इंक्रीज करने के लिए तो। So there are two main types of manures जो हाँ, हम इजीली प्रिपेयर कर सकते हैं, और वो होता है कंपोस्ट और ग्रीन मैन्योर। क्या क्या है वो? कंपोस्ट है और ग्रीन मैन्योर है। What is compost? It is prepared by the decomposition of plant and animal Waste in compost pit, जितना भी हमारे घर में से वेस्ट जनरेट होता है ना, एनिमल्स का या फिर प्लांट्स का, खाना वाना बनाते हैं ना, सब्जी छिल रहे हैं, फ्रूट्स छिल रहे हैं, उनके छिलके, उनके बीज, उनका अलग अलग तरीके का वेस्ट, ठीक है, वो सब हम यूज कर सकते हैं एक पिट में, कंपोस्ट पिट में। कंपोस्ट प्रिपेयर होगा अर्थवॉर्म को जब हम इंट्रोड्यूस करेंगे उसके अंदर। Earthworm are just a kind of vermi compost, मतलब वर्म्स, कीड़े वाले ऐसे कंपोस्ट होते हैं जो ज़्यादा से ज़्यादा ऑर्गेनिक मैटर और न्यूट्रिएंट्स को बढ़ाने का काम करते हैं मैन्योर के अंदर। ग्रीन मैन्योर क्या होता है? Before sowing seeds in field, बिना आप पहले अभी सो नहीं करना, ध्यान से सुनो, सीड को सो नहीं कर रहे हैं, उसके पहले हम क्या करेंगे, वो सम ग्रीन प्लांट्स जैसे कि सन हेम्प है, गौर है एटसेट्रा, उसे मिक्स कर दिया जाता है सॉइल के साथ जब हम उसकी प्लोइंग कर रहे होते हैं, जब हम उसको मिक्स कर रहे होते हैं, ठीक है, सॉइल को। तो इससे क्या होगा, these plants turn into green manure which make the soil rich in nitrogen and phosphorus. तो ये जो गौर और सन हेम्प है ना, ये इस तरह के प्लांट्स होते हैं कि प्लोइंग के टाइम अगर हम इसको मिक्स कर देते हैं सॉइल के साथ, तो बाय द टाइम हम सीड की सोइंग कर रहे होंगे ना, थोड़ी थोड़े टाइम के बाद वो खुद ही डिकम्पोज हो जाएगा और मैन्योर में कन्वर्ट हो जाएगा। इसी को कहते हैं ग्रीन मैन्योर टेक्निक। बहुत ही अच्छा टेक्निक है, ऑर्गेनिक है, कोई साइड इफेक्ट नहीं है, बिल्कुल भी पोल्यूशन कॉज नहीं करेगा मैन्योर का technique, and it is one of the best method जो हम यूज कर सकते हैं अपने एनवायरनमेंट को भी बचाने के लिए, अपने क्रॉप को प्रोटेक्ट करने के लिए, अपने क्रॉप के प्रोड्यूस को बढ़ाने के लिए, for higher yield and everything. तो मैन्योर तो हो गया, अब थोड़ी बहुत बात कर लेते हैं हम फर्टिलाइजर्स के बारे में भी। मैन्योर हो गया ना, अब तो पता चल गया मैन्योर के बारे में कितना अच्छा अच्छा बेनिफिट है। थोड़ा सा हम फर्टिलाइजर्स भी देख लेते हैं। These are some of the chemical substances जो कमर्शियली बनाया जाता है फैक्ट्रीज में, इंडस्ट्रीज में। दे सप्लाई नाइट्रोजन। बेसिकली देखो, किसी भी मैन्योर या फर्टिलाइजर का काम क्या होता है कि जो न्यूट्रिएंट सॉइल नहीं दे पा रहा है क्रॉप को, वो न्यूट्रिएंट हम दे सॉइल को, ताकि वो सॉइल फिर उस क्रॉप को दे पाए। समझ रहे हो आप? उस सॉइल की फर्टिलिटी को इंक्रीज करने के लिए हमें उसे प्रॉपर टाइप ऑफ न्यूट्रिएंट्स देने पड़ेंगे जो किसी भी तरह के प्लांट या प्लांट क्रॉप को रिक्वायर्ड होते हैं ग्रो करने के लिए। तो अगर वो सॉइल उतना कैपेबल नहीं है कि हम मेरे से ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स नहीं दे देने का हो पाएगा, तो हम क्या करेंगे, ठीक है सॉइल तुम चिंता मत करो, हम तुम्हें एडिशनल कुछ न्यूट्रिएंट्स देते हैं। तुम्हारा काम है क्रॉप को ग्रो कराना। तो इस तरीके से हम फर्टिलाइजर्स और मैन्योर्स का यूज़ करते हैं। जब मैन्योर्स भी काम नहीं कर पा रहे होते हैं ना अच्छे तरीके से, then we come to the option of fertilizer, जो कि कुछ केमिकल सब्सटेंसेस से बनता है इंडस्ट्रीज में, फैक्ट्रीज में। सप्लाई करते हैं वो नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम को, और वो हेल्प करते हैं कि क्रॉप की यील्ड इंक्रीज हो जाए। ऑब्वियसली ये सारी चीज़ें न्यूट्रिएंट्स वगैरह जब आप इंक्रीज करोगे तो क्रॉप की यील्ड तो इंक्रीज होगी ही होगी। Fertilizer should be used only in required amount, ये तो सबसे पहला प्रिकॉशन है। ज़्यादा अमाउंट में यूज़ करोगे तो वो कुछ नहीं, वो तो केमिकल है ना, तो ज़्यादा अमाउंट में क्या हो सकता है, पोल्यूशन हो सकता है ना, सॉइल पोल्यूशन हो जाएगा उसका, और उससे प्लांट को, क्रॉप को बहुत ज़्यादा फायदा नहीं होगा, इनफैक्ट हो सकता है नुकसान ही पहुंच जाए, है ना। Excessive use of fertilizer soil की फर्टिलिटी को बढ़ाना तो छोड़ो, वो और रिड्यूस कर सकता है, and also cause water pollution. Water pollution, soil pollution दोनों कनेक्टेड है। कैसे? अगर सॉइल कंटामिनेटेड होगा या पॉल्यूटेड होगा या एक्सेसिव ऑफ केमिकल्स उस सॉइल में होंगे, जैसे ही बारिश होगी या फिर उसमें हम पानी डालेंगे तो पानी के थ्रू वो सॉइल भी वॉश अवे होगा, जिसके वजह से वाटर में भी, वाटर बॉडी के अंदर भी उतने सारे केमिकल्स वॉश अवे होके चले जाएंगे। So that will cause water pollution as well. अब हम आ जाते हैं बच्चों एनिमल हस्बेंड्री में, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक। तो एनिमल हस्बेंड्री क्या है? एक साइंटिफिक मैनेजमेंट है एनिमल लाइव स्टॉक का, जो इंक्लूड करता है उनकी फीडिंग, उसकी ब्रीडिंग और डिजीज कंट्रोल, ताकि वो एनिमल्स जो है ना, जिसकी हम फार्मिंग कर रहे हैं, जिस जिसकी हम एनिमल हस्बेंड्री कर रहे हैं, वो एनिमल हमें इन रिटर्न कुछ बेनिफिट्स दे सके in the form of food resources या मॉनेटरी बेनिफिट या फिर किसी भी तरह का लेबर वर्क, राइट। सो ये इंक्लूड करते हैं कुछ कैटल्स, शीप, गोट, पोल्ट्री और फिश फार्मिंग। इन सब में से आपको कहीं ना कहीं ये समझ में आ रहा होगा कि इससे हमारे food resources की इम्प्रूवमेंट में कुछ तो कंट्रीब्यूशन होता ही है। कैटल से हमें मिल्क और डेयरी प्रोडक्ट्स मिलते हैं, शीप से हमें अच्छा अमाउंट ऑफ वूल भी मिलता है, मिल्क प्रोडक्ट्स उससे भी हमें मिलते हैं, एंड मीट के प्रोडक्ट्स भी मिलते हैं, गोट से भी मिलता है सेम चीज़। पोल्ट्री, चिकन और एग जो बहुत ही ज़्यादा कॉमनली रिक्वायर्ड है एज अ स्टेपल फूड हर जगह, जो नॉन वेजिटेरियंस है उनके लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, you can only understand. Fish farming, fishes की प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा इम्प्रूव, इम्पोर्टेंट होती है। ये सब आ जाता है एनिमल हस्बेंड्री के अंदर। Now what is cattle farming? It is done for two main purpose. सबसे पहला पर्पस क्या होता है कि या तो वो मिल्क प्रोडक्शन करे या तो वो लेबर की तरह काम करे, क्योंकि जितना ताकत जितनी एनर्जी उनके अंदर है उतनी इंसानों में नहीं है। भैया हम नहीं कर पाएँगे तो तुम ही लोग करो, ऐसा वाला, ठीक है। तो मिल्क प्रोड्यूसिंग फीमेल को हम मिल्च एनिमल्स बोलते हैं and those used for farm labour are known as draught animal, जो अभी मैंने थोड़ी देर पहले ही आप लोगों को बताया। मिल्क प्रोडक्शन डिपेंड करता है ड्यूरेशन ऑफ लैक्टेशन पीरियड में, यानी कि the period of milk production after the birth of the calf, जैसे ही उस गाय को बच्चा होगा उसके बाद कितने टाइम तक वो उस बच्चे को दूध पिलाती है उस पर डिपेंड करेगा कि उसका जो, अ, मिल्क प्रोड्यूसिंग, अ, जो वो है लैक्टेशन पीरियड है वो कितने दिन का होगा, ठीक है। Milk production can be increase by increasing the lactation period. तो इससे हम क्या कर सकते हैं, अब देखो यहाँ पर भी मैनिपुलेशन होना शुरू हो गया। अब तक तो हम क्रॉप्स की मैनिपुलेशन की बात कर रहे थे, या अच्छी अच्छी वैरायटी को आपस में क्रॉस करा दो तो हमें एक अच्छा यील्ड वाला वैरायटी मिलेगा। तो यहाँ पर भी सेम चीज़ होगी। अब हमारा मेन मकसद हो गया कि भाई इस गाय का ना लैक्टेशन पीरियड ज़्यादा होना चाहिए, तभी हमें दूध मिल सकता है, मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स मिल सकते हैं, डेयरी प्रोडक्ट्स मिल सकते हैं। तो लैक्टेशन पीरियड ज़्यादा होने का भी एक पर्टिकुलर जीन होगा, एक ऐसी क्वालिटी होगी उसके अंदर, है ना। तो now what we will do, foreign breeds जैसे कि जर्सी और ब्राउन स्विस होते हैं, they have long lactation period, और जो लोकल ब्रीड्स होते हैं जैसे कि रेड सिंधी, साहिवाल, ये रेजिस्टेंट होते हैं डिजीजेस से। अब आपके दिमाग में आ गया होगा कि इनके साथ क्या होने वाला है, है ना। So they can be cross bred, जिसको हम फिर से हाइब्रिड कहेंगे, to get animals with both the qualities. हम मान लो स्विस वाले को भी, ब्राउन स्विस को हमने साहिवाल के साथ क्रॉस करा दिया, हमें जो प्रोडक्ट मिला, हमें जो उसका ऑफस्प्रिंग मिला, उसमें लॉन्ग लैक्टेशन पीरियड की भी क्वालिटी है और वो रेजिस्टेंट टू डिजीज भी है, उसे डिजीज भी नहीं लगता कभी। तो हमें एक अच्छा ब्रीड मिल गया दोनों क्वालिटी वाला, right. Cattle shelter should be clean and well ventilated with sloping floors for easy cleaning. अब यहाँ पर हम कुछ बातें ऐसे करेंगे कि सिर्फ उन्हें पालना ही सब कुछ नहीं होता, उनका भी प्रोटेक्शन जरूरी है। जैसे हमने क्रॉप के प्रोटेक्शन के बारे में पढ़ा, अब हम इसके भी प्रोटेक्शन के बारे में पढ़ेंगे कि कैसे इनके घरों को, जहाँ पर भी ये शेल्टर में रहते हैं, कैटल शेल्टर में, उसे क्लीन और वेल वेंटिलेटेड रखना चाहिए। रफेज इंक्लूड करना चाहिए उनके डाइट में, जितना ज़्यादा रफेज होगा यानी फाइबर कंटेनिंग फूड होगा उतना अच्छा इनका प्रोटीन और अदर न्यूट्रिएंट्स मिलेगा। ठीक है, cattle disease are caused by parasite, bacteria और वायरस, तो हमें मेक श्योर करना है कि इनको उनसे दूर रखा जाए। External parasite skin diseases cause कर सकते हैं, तो उनको दूर रखने के लिए we have to make them stay in a better clean environment. ठीक है, कुछ ऐसे वर्म्स उनके स्टमक को, इंटेस्टाइन को और लिवर को भी डैमेज कर सकते हैं, तो इनको हमें दूर रखना पड़ेगा इन सबसे। वैक्सीनेशन देना चाहिए ताकि हम उन्हें वायरल और बैक्टीरियल डिजीज से बचा सकें, क्योंकि इससे तो दूर नहीं रख सकते ना, बैक्टीरियाज और वायरस तो कहीं भी आ सकते हैं, कभी भी आ सकते हैं, right. Now talking about poultry farming, what is poultry farming? It is done for egg production और चिकन मीट। दो तरीके के बेनिफिट्स uh, हमें पोल्ट्री फार्मिंग से मिलती है। हमें अंडा मिल रहा होता है और हमें चिकन मिल रहा होता है to consume. Improved poultry breeds are developed to produce layers for eggs and broilers for meat. तो कुछ ऐसी ब्रीड होती है पोल्ट्री में जिनको हम लेयर्स बोलते हैं। लेयर्स यूज किए जाते हैं ताकि उनसे हम ज़्यादा से ज़्यादा एग का प्रोडक्शन ले सकें, और ब्रॉयलर्स जो होते हैं उन्हें चिकन, उनके चिकन को एज अ मीट हम कंज्यूम कर सकते हैं। Cross breeding between Indian variety जैसे कि असील है और फॉरेन वैरायटी जैसे कि लेगहॉर्न है, इन दोनों का क्रॉस कराया जाता है ताकि हमें अलग-अलग नई-नई वैरायटीज मिले जिसमें दोनों के अच्छे-अच्छे कैरेक्टरिस्टिक्स हो, दोनों के अच्छे-अच्छे फीचर्स हो, वैरायटीज हो। गुड प्रोडक्शन ऑफ पोल्ट्री के लिए बर्ड्स को प्रॉपर न्यूट्रिशन देना चाहिए, उन्हें एक हाइजीनिक कंडीशन और प्रॉपर टेम्परेचर वाले कंडीशन में रखना चाहिए, बिकॉज यू नो कि जो भी बर्ड्स होते हैं ना, जो भी चिकन वगैरह होते हैं पोल्ट्री फार्मिंग में, उनको अगर एक अच्छा टेम्परेचर दिया जाए तभी वो अपने रिप्रोडक्शन को कैरी आउट कर सकते हैं। They require a certain temperature. Broiler chicken को फीड किया जाता है विटामिन, प्रोटीन और फैट से भरपूर खाने के साथ ताकि उनका ज़्यादा अच्छा ग्रोथ हो, क्योंकि ब्रॉयलर को हमें यूज़ करना है एज अ मीट। ठीक है, तो जितना ज़्यादा हम उसे प्रोटीन देंगे उतना ज़्यादा उसका मीट हमें प्रोटीन देगा। Poultry fowls are affected by disease जिस जो वायरसेस, बैक्टीरिया, फंजाई और पैरासाइट से उन्हें हो सकता है। कहते हैं ना बर्ड फ्लू चल रहा है, अभी चिकन नहीं खाना चाहिए। बर्ड फ्लू चल रहा है मतलब कि बर्ड्स को फ्लू हो गया है, वायरल अटैक हो चुका है। अब वैसे वाले चिकन हम खाएंगे तो हमारे पास भी वो डिजीज आएगी, है ना। They are protected from diseases by proper sanitation, spraying disinfectant और वैक्सीनेशन इनकी भी कराई जाती है। ठीक है, तो ये सारे अलग अलग different types of hens and you know chickens वगैरह हैं, ब्रॉयलर्स है, and you can see the layers also. चलो आ जाते हैं बच्चों हम लोग फिश प्रोडक्शन में। What is a fish production? You know कि फिश जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ प्रोटीन है जो भी नॉन वेजिटेरियंस होंगे उनके फूड के लिए। I am not talking about the vegetarians. There are two ways जिससे हम फिश को प्रोड्यूस कर सकते हैं। एक तो नेचुरल सोर्सेज से, जैसे कि हम फिशिंग करके फिश फार्मिंग करें, और एक होता है कल्चरल, यानी कि कल्चर करो, फिशरी करो और उस जगह को ऐसा सूटेबल बनाओ कि वहां पे फिश का ब्रीडिंग होना शुरू हो जाए। So the water source of fishes can be sea water, natural source हो सकता है सी वाटर, या फिर रिवर, फ्रेश वाटर, पॉन्ड्स हो सकते हैं, लेक्स हो सकते हैं जो कि नेचुरल है, ठीक है। Marine fisheries, the popular marine fisheries are pomfret, mackerel, tuna, sardines etcetera. ये सारे क्या है, ये इन सबको आप सी फूड भी बोल सकते हो। ये सब ऐसे फिशेज हैं जो मराइन एरियाज में ज़्यादा ब्रीड होते हैं। They are caught by fishing nets from boats. Boat से इनको फिशिंग नेट से इस, इसको कैच कर लिया जाता है। सब marine fishes are farmed in sea water. इनको इंक्लूड करते हैं हम prawns, mullets, pearl spots, mussels, oysters. ये सब आपने सुना भी होगा कि इन्हें एज अ सी फूड हम कंज्यूम करते हैं। We get pearls from oysters, तो यहाँ पर एक और एक इकोनॉमिक बेनिफिट जुड़ जाती है, एड ऑन हो जाती है डिस्पाइट फिश प्रोडक्शन, ठीक है। इन लैंड फिशरी क्या होता है, यानी कि हम एक पर्टिकुलर लैंड में ना कल्चरिंग करेंगे फिशेस की, आर्टिफिशियल सोर्स ऑफ वाटर उसमें डालकर, ठीक है। फ्रेश वाटर या ब्रैकिश वाटर, जहां पर सी वाटर और फ्रेश वाटर को मिक्स कर दिया जाता है। Sometimes fish culture is done by combination with paddy crop in the field, क्योंकि पैडी क्रॉप को ग्रो करने के लिए बहुत सारे पानी की रिक्वायरमेंट है और पानी जहां पर होगा वहां पर फिशेस भी होंगे। फिशेस क्या करेंगे, सॉइल से जब छोटे-छोटे वर्म्स को फीड करेंगे ना, तो इससे सॉइल की फर्टिलिटी इंक्रीज होगी, पानी ज़्यादा से ज़्यादा डीपर इन द सॉइल पहुंचेगा। तो ये एक बहुत अच्छा टेक्निक होता है पैडी फील्ड के आ, अंदर ही फिशेस को ग्रो कराने का, ठीक है। The common fishes in inland fish, इसको हम कॉम्पोजिट फिश कल्चर भी बोलते हैं, सो रिमेंबर दैट। तो कॉम्पोज कॉमन फिशेस जो है इनलैंड फिश फार्म्स में वो है रोहू, कतला, मृगल, ग्रास कार्प, सिल्वर कार्प और कॉमन कार्प। बहुत ही ज़्यादा कॉमन है ये सारे फिशेस। रोहू के बारे में तो आप लोगों ने कई बार सुना होगा एंड ज़्यादातर लोगों के घर में जब फिश आती है बनने के लिए, कंज्यूम करने के लिए, तो ज़्यादातर लोगों के यहाँ रोहू ही आता है, ठीक है।
बी कीपिंग जो बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्स है इकोनॉमिक बेनिफिट्स का, we have to study that कि ये किस लिए किया जाता है, to obtain honey and wax. Honey का कितना ज़्यादा यूज़ है, कितना ज़्यादा यूटिलाइजेशन है, you all know very well. Honey is used as a source of energy और उसके बहुत सारे मेडिसिनल पर्पसेस हैं। बहुत ही लार्ज स्केल में हनी का यूटिलाइजेशन है and it is very, uh, costly also, क्योंकि बीज को हनी प्रोड्यूस करने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत और टाइम लग जाती है और हनी को कंज्यूम करने वाले जो पॉपुलेशन है वो बहुत लगातार बढ़ते ही चले जा रहे हैं, तो इसकी डिमांड ज़्यादा है और सप्लाई कम है। Wax is used in medicinal preparation for making polishes, उसका जो वैक्स है, और वैक्सेस को ना, उसके वैक्सेस को बहुत सारे कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स बनाने के लिए भी यूज़ किया जाता है, अलग-अलग तरह के मटेरियल्स बनाने के लिए भी यूज़ किया जाता है। The local varieties of bees used for honey production are Indian bee, rock bee, little bee, ठीक है। और इंडियन इटालियन वेराइटी जो है बी की, it is also being used for large scale production of honey. Bees will collect nectar from flower और वो कन्वर्ट करेगी उस नेक्टर को हनी में, बीहाइव्स के अंदर, जो बीहाइव्स वो खुद ही बनाते हैं। Bees are artificially grown in apiaries. Apiaries are the place जहां पर बीज को ग्रो किया जाता है और हनी को एक्सट्रैक्ट किया जाता है मशीन से, जिसे हम हनी एक्सट्रैक्टर बोलते हैं। Now we have completed the chapter. Let's discuss some important questions. कुछ क्वेश्चंस, मैं ये पहला क्वेश्चन डिस्कस कर लेती हूँ आपके साथ, बाकी के जितने क्वेश्चंस हैं आपको मिल जाएंगे इस पीपीटी में, जो आप science and fun के ऐप में से डाउनलोड कर सकते हो। और अगली क्लास में मैं क्या करूंगी, आप लोगों को इस चैप्टर के सारे सब्जेक्टिव क्वेश्चंस कराने की कोशिश करूंगी, यानी कि इस पीपीटी में जितने भी एक्स्ट्रा क्वेश्चंस मैंने डाल रखे हैं इस क्वेश्चन के अलावा, इसके बाद के सारे क्वेश्चन वो सब मैं डिस्कस कर डालूंगी। So let's discuss this question कि कैसे बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर अफेक्ट करता है क्रॉप के प्रोडक्शन को। You know that very well, biotic factors में कौन-कौन से फैक्टर्स इंक्लूड होंगे बच्चों? जितने भी लिविंग फैक्टर्स हैं वो सब इंक्लूड हो जाएंगे। एंड कौन-कौन से लिविंग फैक्टर्स हैं, सबसे पहले बात कर लेते हैं हम इंसेक्ट्स की, उसके बाद हम बात कर लेते हैं, अ, डिजीज्ड माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की, जैसे कि फंजाई हो गया, बैक्टीरिया है एंड वायरसेस है, ठीक है। तो अगर ये सारे बायोटिक फैक्टर्स कैसे रिस्पॉन्सिबल होंगे क्रॉप के प्रोडक्शन में? अगर ये कीड़े लग गए क्रॉप को तो क्रॉप ग्रो कर पाएगा नहीं, उसकी यील्डिंग जो है वो बहुत रिड्यूस हो जाएगी। फंजाई, वायरस, बैक्टीरिया, ये ऐसे खतरनाक माइक्रोब्स हैं जो एक ही बार में पूरे क्रॉप को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। तो how it is affecting? It is affecting in a great intensity by destroying the crops. ठीक है, ये समझ में आ गया आपको। बात करते हैं biotic factors, sorry abiotic factors की। एबायोटिक फैक्टर्स क्या क्या इंक्लूड हो जाएगा बच्चों इसमें? सबसे पहले चलो हम बात कर लेते हैं विंड, ठीक है, फिर वाटर इरोजन, इरोजन बस लिखते हैं, विंड इरोजन, वाटर इरोजन, चलो इरोजन लिख देते हैं, विंड इरोजन, वाटर इरोजन। इससे क्या होगा, सॉइल ही सारी बह जाएगी तो तुम क्रॉप कहाँ ग्रो कराओगे भाई। ड्रॉट हो गया, बारिश हुई ही नहीं, या फ्लड आ गया, इतनी बारिश हुई कि सब बह गया, ठीक है, सैलिनिटी, पानी ही खारा हो गया और क्रॉप जो है वो ग्रो नहीं कर पाया, डेड हो गया। क्यों? क्योंकि जब हम खारे पानी में या नमक वाले पानी में प्लांट के सेल को प्लेस करते हैं तो वो फ्लैसिड हो जाता है, उसके अंदर का सारा सेल सैप बाहर निकल आता है, प्लांट ग्रो नहीं कर पाएगा बेसिकली। तो इतने सारे एबायोटिक फैक्टर्स हैं जो अफेक्ट करेंगे क्रॉप को, वो भी एडवर्सली अफेक्ट करेंगे, ये भी एडवर्सली ही अफेक्ट करेगा। अगर अच्छे तरीके से अफेक्ट करने के सेंस में अगर हम बात करेंगे तो proper temperature, proper amount of water, proper you know environmental conditions, ये सारे बेनिफिट देंगे क्रॉप के प्रोडक्शन में। अगर बायोटिक फैक्टर्स की बात करें जो अच्छे तरीके से बेनिफिट देगा, अच्छे तरीके से इफेक्ट करेगा, तो we can include worms, vermicompost, earthworms, जो कि फार्मर्स फ्रेंड कहलाते हैं। फार्मर के फ्रेंड क्यों कहलाते हैं? क्योंकि वो सॉइल की फर्टिलिटी इंक्रीज करते हैं। एंड ऑल्सो कुछ ऐसे एनिमल्स जिनको प्लोइंग के लिए यूज किया जाता है। तो we can write in both ways, affect कर रहे हैं अच्छे वे में, बुरे वे में, दोनों तरीके से आप इसका आंसर रिप्रेजेंट कर सकते हो। बुरा वाला तो सब लोग लिखेंगे, पर अगर आप एडवांटेज और डिसएडवांटेज दोनों लिखते हो बायोटिक फैक्टर्स के, तो आपके मार्क्स बहुत ही अच्छे इंक्रीज हो सकते हैं, मतलब टीचर मजबूर हो जाएँगे आपको फुल मार्क्स देने में। So that's it for today guys. I hope कि आपको ये वन शॉट में पूरा का पूरा चैप्टर समझ में आ गया होगा एंड uh, सारे के सारे कॉन्सेप्ट अब आपके क्लियर हो चुके होंगे, क्रॉप से रिलेटेड, हाई यील्ड से रिलेटेड, बी कीपिंग से रिलेटेड, पोल्ट्री से रिलेटेड, फिश कल्चर से रिलेटेड एंड एवरीथिंग। बाकी के जितने भी क्वेश्चंस हैं, सब्जेक्टिव क्वेश्चंस, सब कुछ मैं सॉल्व कराऊँगी अगले लेक्चर में। इस लेक्चर में एंजॉय कीजिए थ्योरी के सारे के सारे concept. Will meet in the next session. Thank you so much बच्चों and take care. Bye bye.